हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने YouTube channel land knowledge में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश में दो जिलों में बनने वाले 26 किलोमीटर का नया एक्सप्रेसवे। लाखों लोगों को दोस्तों इसका फायदा होगा। ग्रेटर नोएडा में प्राधिकरण के मास्टर प्लान 2041 में 105 मीटर चौड़ा 26 किलोमीटर लंबा एक्सप्रेसवे बनाने की योजना बनाई गई है। यह एक्सप्रेसवे बाडंकी जीटी रोड से होते हुए जारचा और हापुड़ तक बनाया जाएगा। इस पर दोनों तरफ रेजिडेंशियल स्कीम और इंडस्ट्री के सेक्टर बसाए जाएंगे। यूपी प्राधिकरण के मास्टर प्लान 2041 में 105 मीटर चौड़ा 26 किलोमीटर लंबा एक्सप्रेसवे बनाया जाएगा। यह एक्सप्रेसवे बबोडंकी जीटी रोड से होते हुए जारचा और हापुड़ तक बनाया जाएगा। इस पर दोनों तरफ रेजिडेंशियल स्कीम और इंडस्ट्री के सेक्टर बसाए जाएंगे। हालांकि पहले 2011 में भी इस एक्सप्रेसवे को निकालने की तैयारी थी, लेकिन मास्टर प्लान तैयार नहीं होने के कारण यह प्रोजेक्ट ठंडा बस्ते में डाल दिया गया। अब यह एक्सप्रेसवे को तेजी से बनाने पर काम शुरू होगा। इसके बाद ग्रेनो की तर्ज पर ग्रेटर नोएडा फेज टू का जीटी रोड से लेकर हापुड़ तक विकास होगा। एक समाचार पत्र के मुताबिक बता दें कि ग्रेटर नोएडा प्राधिकरण की बोर्ड मीटिंग में फेज टू मास्टर प्लान 2041 पर सहमति बन गई है। प्लानिंग विभाग ने फेज टू को डेवलपर करने के लिए प्लान बनाया शुरू कर दिया है। ग्रेटर नोएडा से हापुड़ तक डेवलपमेंट करने के लिए 105 मीटर रोड बनाने की प्लानिंग बनी है। यह रोड 26 किलोमीटर लंबा और 105 मीटर चौड़ा होगा। यह ग्रेटर फेज टू के विकास में सबसे अहम रोड माना जाएगा। इसके दोनों तरफ स्कूल, हॉस्पिटल, इंडस्ट्रियल सेक्टर और रेजिडेंशियल सेक्टर बसाए जाएंगे। दोस्तों, इस रोड को बनाने की प्लानिंग पहले भी की जा चुकी है। ग्रेटर नोएडा की कमर्शियल बेल्ट से लेकर जारचा तक एक्सप्रेसवे बनाने के लिए ग्रेटर नोएडा अथॉरिटी ने 2011-12 में 11 गांव के लिए किसानों से सीधे जमीन खरीदी थी। जमीन को खरीदने पर ग्रेटर नोएडा अथॉरिटी ने करीब 2500 करोड़ रुपए खर्च किए थे, लेकिन ग्रेटर नोएडा फेज के डेवलपमेंट के मास्टर प्लान को मंजूरी नहीं मिली, जिसके कारण यह हाईवे ठंडे बस्ते में चला गया। इसके लिए ग्रेनो अथॉरिटी ने बोडांकी, दातावली, नई बस्ती उर्फ बैरंगपुर, फूलपुर, मिल खटाना, धनुबास, परासी, गुलावठी खुर्द, मुंडियानी और जारचा समेत 11 गांव किसानों से सीधी बेनाम से जमीन खरीदी थी। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलें। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों वीडियो को देखने के लिए।